हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एलपीजी gas ekyc क्या है, इसके फ़ायदे क्या है। तो आपको बता दूं कि यहाँ पे एलपीजी गैस सब्सिडी, अगर आपको रसोई गैस पर सब्सिडी चाहिए तो सरकार सुनहरा मौका लेकर आई है। बचत के लिए 31 दिसंबर तक ई के वाई सी जरूर करवाना होगा, वरना सब्सिडी नहीं मिलेगी। इसको लेकर भारत सरकार के तेल और प्राकृतिक गैस मंत्रालय ने आवश्यक निर्देश जारी किया है। गैस एजेंसियों ने इस संबंध में कार्य भी शुरू कर दिया है। कराना होगा आपको क्या बायोमेट्रिक, बायोमेट्रिक सिस्टम आपको ई के वाई सी कराना होगा जाके। आपको बता दूं कि यहाँ पे एलपीजी gas डीबीटी, एलपीजी gas ekyc मतलब डीबीटी। मैंने इस डीबीटी का मतलब है गाइज, यहाँ पे मैंने एक वीडियो बनाया है अपने चैनल पे, आप वहाँ से जाके अपने आधार कार्ड को आप एक्टिवेट कर सकते हो जाके, ठीक है। तो उसके बाद डीबीटी से जुड़े सभी घरेलू गैस उपभोक्ताओं का अपना बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण कराना होगा, अन्यथा आने वाले दिनों में उन्हें मिलने वाली सब्सिडी से वंचित रहना पड़ सकता है। आपको बता दूं कि इसके लिए भारत सरकार के तेल और प्राकृतिक गैस मंत्रालय ने आवश्यक निर्देश जारी किया है। इसके अनुसार प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना, pm ujjwala yojana व सामान्य गैस उपभोक्ता गैस कस्टमर से आपको बायोमेट्रिक पर प्रमाणीकरण कराना अनिवार्य है। इसके लिए उपभोक्ता को संबंधित वितरक के पास जाकर E K Y C, L P G gas E K Y C कराना होगा। वहीं केंद्र सरकार द्वारा निर्देश जारी किए जाने के बाद से गैस एजेंसियों ने इस संबंध में कार्य भी शुरू कर दिया गया है। आपको बता दूं कि यहाँ पे गैस एजेंसियों के संचालक नौहट्टा के मां भगवती ग्रामीण वितरक गैस एजेंसी के आशीष कुमार सिंह ने बताया कि बायोमेट्रिक प्रणाली से गैस की कालाबाजारी और सब्सिडी के दुरुपयोग को रोका जा सकेगा। आपको बता दूं कि यहाँ पे प्रमाणीकरण के लिए उपभोक्ताओं को अपना आधार कार्ड, गैस कार्ड व रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर होना अनिवार्य है। तो उन्होंने बताया कि वर्तमान में प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना के उपभोक्ताओं को एक घरेलू गैस सिलेंडर की खरीदारी पर तीन सौ बहत्तर रुपये की सब्सिडी बैंक खाते में उपलब्ध कराई जाती है, जबकि सामान्य उपभोक्ताओं को खाते में सिर्फ बहत्तर रुपये प्राप्त होते हैं। तो आई आपको आपको बता दूं कि ई के वाई सी का मतलब क्या होता है। तो यह एक सुरक्षित साझा करने योग्य दस्तावेज है जिसका उपयोग कोई भी आधार नंबर धारक पहचान के ऑफलाइन सत्यापन के लिए कर सकता है। इस सुविधा का उपयोग करने के इच्छुक निवासी को U I D I website पर जाकर अपना डिटेल्स हस्ताक्षरित ऑफलाइन एक्सेस एक्स एम तैयार करना होता है। आपको बता दूं कि ई के वाई सी ऑनलाइन कैसे कर सकते हो, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले पीएम किसान की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको P M Kisan dot G O V dot in पर जाइए। उसके बाद होम पेज पर आने के बाद आपके दाईं तरफ ई के वाई सी का ऑप्शन आपको मिल रहा होगा देखने को। उसके बाद उस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको अपना आधार नंबर और कैप्चा कोड दर्ज करना होगा। उसके बाद आपको सर्च पे, उसके बाद अपना मोबाइल नंबर दर्ज किए गए आधार लिंक से आपको ओ टी पी आएगा। उसके बाद आप वहाँ पे सबमिट करना होगा। ठीक है, तो आपको बता दूं कि आधार और एलपीजी को कैसे लिंक कर सकते हो। तो यहाँ पे एलपीजी गैस कनेक्शन को ऑफलाइन आधार से लिंक करने के लिए आपको B P C L, H P C L या आई ओ सी एल की वेबसाइट से एक फॉर्म डाउनलोड करना है। इसके बाद डिस्ट्रीब्यूटर के ऑफिस में जाकर इस आवेदन फॉर्म को भर भर कर जमा कर देना है। इस तरह आप ऑफलाइन मोड में एलपीजी कनेक्शन ऑनलाइन शिकायत दर्ज आधार लिंक पर कर सकते हो। तो आपको बता दूं कि केवाईसी वेरिफिकेशन के लिए कितने डेट, कितने दिन तक लगते हैं या अपडेट होने में कितने दिन लगते हैं, तो आपको पता होगा गाइज केवाईसी वेरिफिकेशन के लिए कितना यहाँ पे आपको वेरिफिकेशन ऑनलाइन करने के लिए एक दिन से भी कम समय लगता है। हालांकि केवाईसी वेरिफिकेशन ऑफलाइन के माध्यम से आपको करने में सात दिन का समय लग सकता है। आपको आपको बता दूं कि यहाँ पे केवाईसी के लिए कौन से दस्तावेज़ चाहिए, तो आपको आप सबको पता ही होगा। केवाईसी दस्तावेज़ के व्यक्तिगत पासपोर्ट साइज पासपोर्ट, उसके मतदाता पहचान पत्र, लाइट ड्राइविंग लाइसेंस, आधार कार्ड या आपका आधार पत्र, उसके बाद नरेगा जॉब कार्ड आप दे सकते हो। उसके बाद राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्ट्रेशन नंबर द्वारी पत्र जिसमें पते पर संवेदन उपलब्ध होता है। तो आई होप इस वीडियो से आपको जानकारी थोड़ा सा भी अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगा होगा इस वीडियो से, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।